खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। सिलवानी से महज 10 से 12 किलोमीटर की दूरी पर ग्राम पंचायत हिनोतिया में ग्राम बेरखेड़ी में नदी के किनारे एक कोहा के पेड़ में लोगों के द्वारा सिद्ध महाराज का बांस होना दिखाई दे रहा है। गांव वालों ने एवं इस नदी के किनारे खेत मालिक की अगर माने तो नदी के किनारे कोहा का एक पुराना बड़ा पेड़ था जो कि बरसात में गिर गया था, लेकिन बरसात के बाद वह अचानक रात्रि में खड़ा हो गया, जिसके बाद लोगों ने इसे अचंभित होना समझा। आसपास के पंडा पुजारी जब वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा कि यहां कोई सिद्ध बाबा है। इस पेड़ को छूने के बाद लोगों के दर्द बीमारियां दूर हो रही हैं। वहां पर पहुंचे गांव के शंकरलाल ने बताया कि उनके बाएं हाथ में लकवा मार गया था, लेकिन इस पेड़ को छूने के बाद उनका लकवा सही हो गया। वहीं कई अन्य लोगों ने पहुंचकर इस पेड़ को छूकर उन्होंने बताया कि किसी का पेट दर्द सही हो रहा है तो किसी के शरीर के दर्द को छूमंतर हो जाना। वहीं जानकारी के अनुसार प्रत्येक बुधवार एवं रविवार को लग रहा मेला बड़ी संख्या में इस नदी किनारे लोगों ने फूल प्रसादी, नारियल, अगरबत्ती की दुकानें भी लगा रखी हैं, जिससे कि लोग यहां पर आकर नारियल चढ़ा रहे हैं एवं प्रसाद चढ़ाकर ईश्वर से अपनी मनोकामना पूर्ण कर रहे हैं। इस जगह पर दूर-दूर से गांव से आकर लोगों ने कहा कि किसी का कोई दर्द तो किसी का कोई दर्द इस पेड़ को छूने मात्र से ही सही हो जा रहा है। इस बात को लेकर जहां लोगों ने देखा जा रहा है कहीं ना कहीं इसको ईश्वर रूपी भगवान विराजमान, इसे आप आस्था करें या अंधविश्वास।
हज़ारों लोग आते जाते रहते हैं।
तो उनको फ़ायदा मिल रहा है?
फ़ायदा मिल रही है।
हाँ एक ही बार में कोई दो बार में ऐसे तीन पाँच रपट करवा रहा है।
पेट वाले दर्द वाले जो जो आत्मा लेकर यहाँ आ रहा है उन सबको आराम मिल रहा है।
कछु कछु पेड़ सी ऐसे जल में भी गिर जाते हैं और उठ के और सही हो के और।
सिद्ध बाबा के नाम से सब।
अब अपन प्रतिदिन रह रहे हैं अपन देख रहे हैं पूरा।
प्रसिद्ध है।
मैं धक्का लगाया उसको छुआ आराम हो गया।
हाँ। तो पहले क्या बीमारी थी आपको?
पहले लकवा मार गया था।
कौन से हाथ में था लकवा?
लकवा दाएँ हाथ में दाहिने हाथ में तो
लकवा दाने हाथ में लकवा था। उसके बाद आपने जब जब पेड़ को छुआ तो उसके बाद सही हो गया।
हाँ सही हो।
अब आप हाथ उठा सकते हैं?
अब जैसे चल रहे हैं।
अच्छा ये पेड़ के बगल में आपका ही खेत है?
जी।
तो इस पेड़ को आपने कब देखा था गिरा हुआ?
तीन चार साल हुई।
तीन चार साल हुए।
जी।
तो ये पेड़ आड़ा था?
जी।
तो ये सीधा कब हुआ पेड़?
जी अभी हुआ बरसात पे।
कितने दिन पहले लगभग?
जी महीना दो महीना हुआ।
महीने दो महीने पहले सीधा हो गया।
जी।
फिर इस पेड़ को छीने के बाद लोगों को आराम मिल रहा है, ऐसा लग रहा है।
जी।
जी यहाँ हमारे भाई साहब थे मस्कोले शिव प्रसाद तो भी यहाँ आए थे उन्हें लखुआ ने मार दिया था मेरे भाई थे।
हाँ। हाँ।
तो भी यहाँ आए सिद्ध बाबा से प्रार्थना किया ये सिद्ध बाबा तुम में कला है तो मैं कुछ शक्ति दिखाओ तो तो मैं मानूँगा।
हाँ।
तो यहाँ भी आए थे पेड़े के पास में ये सिद्ध बाबा हैं यहाँ। तो वे यहाँ आए तो वे जहाँ उन्होंने प्रार्थना किया तो वे सही हो गए। इसके बाद में दूसरे आदमी और थे पेट वाले भाई साहब पता लगा मान सिंह भैया को तो वे यहाँ आए, पूजा पाठ किया। तो इसकी पूजा पाठ करते समय एक दादा आए बेड़खेड़ी वाले, उनका पेट पिरा रहा पिरा रहा था। तो वे यहाँ आए पेड़ के पास में कहला दादा ऐसे छुओ पेड़ को, तुम छीने से बताओ पेट मिट गया, नहीं केला कम मिटा हो। फिर इसके बाद में उधर बैठा दिया दादा को। फिर कहला एक बार और जाओ दादा, पेट कम पिरा रिया है। दोबारा गए तो कहला फिर पूछा, कहला मिट गया बिल्कुल।
खबर Samay Jagat के लिए रायसेन से दीपक मेहरा की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।